Hello friends, Madhumita little kitchen welcome. मैं हूँ मधुमिता। मैंने आज और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ बहुत बढ़िया सा सॉफ्ट और स्पंजी फूले फूले ब्रेकफास्ट का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग इडली बनाते हैं, ढोकला बनाते हैं, आपे बनाते हैं, लेकिन आज मैं शेयर करूँगी ढोकला इडली दोनों ही एक रेसिपी में मिलेगा। खाने में बहुत ही टेस्टी होगा और सच मानिए बनाना बहुत ईजी है। बिल्कुल अलग रेसिपी, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत जल्दी बन भी जाएगा और सॉफ्ट और स्पंजी बनेगा। चलो फिर बढ़िया सा ब्रेकफास्ट का रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा वाला मिक्सिंग बाउल लिया, उसके ऊपर रख दिया एक छाननी, डाल देंगे एक कप बेसन। ये बैटर बनाने के लिए बेसन को छान के लेंगे तो क्या होगा, बहुत बढ़िया सा परफेक्ट स्मूथ बैटर बनेगा। तो ज़रूर बेसन के छान के लेना है। एक ही साथ में मैंने डाल देती हूँ दो चम्मच मतलब दो टेबल स्पून रवा, और डालेंगे थोड़ी सी नमक और डाल देती हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर। बैटर बनाने के टाइम बेसन के साथ थोड़ा सा मतलब दो टेबलस्पून जैसा रवा ज़रूर डालना। इसमें क्या होगा, ये जो नाश्ता बनेगा इसका अंदर का टेक्सचर बहुत बढ़िया सा परफेक्ट बनता है। अच्छी तरह से इंग्रेडिएंट्स को मिला ले। अब डालूंगी मैंने पाँच से छः चम्मच जैसा दही और एक ही साथ में डाल देती है एक कटोरी भर के पानी। ज़रूरत पड़ेगा तो बाद में मैंने पानी डालूंगी, लेकिन एक साथ में ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी देर तो इसको फेंट भी लेंगे ताकि ये सॉफ्ट बनता है। तो ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रही है और थोड़ी सी मैंने पानी डाल देती हूँ और स्मूथ और परफेक्ट कंसिस्टेंसी का एक बैटर बना लेते हैं। मैंने बैटर का कंसिस्टेंसी दिखाऊंगी, पहले देखना बढ़िया से इसको फेंटना है। जितना परफेक्ट ही फेंटेंगे ये ब्रेकफास्ट यानी ये नाश्ता बहुत ही स्पॉन्जी और फूले फूले बनेगा। तो दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से फेंट लेना। अब डाल देती हूँ मैंने एक टेबल स्पून ऑयल। ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, लेकिन एक टेबल स्पून ऑयल ज़रूर डालना है। इसमें क्या होगा, ये ड्राई नहीं होगा। मतलब ऐसे नॉर्मली हम लोग जब ढोकला वगैरह बनाते हैं थोड़ा सा अंदर ड्राई हो जाता है, लेकिन थोड़ा सा ऑयल डालने में क्या होगा, सॉफ्ट स्पंजी भी बनेगा और परफेक्ट बनेगा। अच्छी तरह से मिलाने के बाद मैंने डाल देती हूँ थोड़ी सी इनो। आप चाहे तो खाने का सोडा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इनो डालने में बहुत बढ़िया सा सॉफ्ट भी बनता है और फूले फूले बनता है। थोड़ा सा इनो डालने के बाद अच्छी तरह से इसको फेंट लिया तो देखिए बैटर का कंसिस्टेंसी परफेक्ट है, ये अच्छी तरह से फूल गया। तो देखिए इस तरीके का बैटर होना है। अब चलिए इसका बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, उसके ऊपर रख दिया मैंने एक आपे मेकर। आपे मेकर को अच्छी तरह से ऑयल में ब्रश कर लिया। अब देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके बैटर इसमें डाल देती हूँ। इस स्टीम में पकेगा। आप चाहे तो कोई भी कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसे नॉर्मली ढोकला जैसा भी बना सकते हैं इस बैटर में, लेकिन इस तरीके के बनाएंगे तो बहुत ही देखने में सुंदर लगेगा। मतलब इडली जैसा बनेगा और ढोकला का टेस्ट आएगा। सच मानिए इस तरीके का शेप देंगे तो बहुत ही अलग होगा, मतलब खाने में तो टेस्टी होगा और इसका जो लुकिंग है ना बहुत बढ़िया सा लगेगा। अब इसको ढक के मैंने हाई हीट में दस मिनट तक पकाया। दस मिनट के बाद देखिए कितना मस्त और परफेक्ट फूले फूले ये नाश्ता बन गया। इडली भी है और ढोकला भी है, मतलब देखने में इडली जैसा है और खाने में ढोकला का टेस्ट। बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। थोड़ा सा मैंने इसको ठंडा कर लेती हूँ, ज़्यादा ठंडा करने का ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर तक तो मैंने इसको ठंडा करने के बाद इसको डिमोल्ड करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए पाँच मिनट के बाद बढ़िया सा ये ठंडा हो गया और इसको निकाल के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। खाने के सोडा आप यूज कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट रिजल्ट के लिए ज़रूर इनो डाल के बनाना ये वाला नाश्ता। तो इस तरीके से मैंने पूरा बना लिया, एक उठा के भी दिखाती हूँ। तो देखिए देख के अंदाज लग रहा है ना कितना सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। आप चाहे तो इसको ऐसा ही खा सकते हैं,
लेकिन मैंने यहाँ पे खास तड़का लगा रही हूँ। तड़का लगा लेकिन ये मैंने एक चम्मच ऑयल गरम कर लिया, डाल दिया थोड़े से राई के दाने, थोड़ी सी जीरा और डालेंगे थोड़ी सी ग्रीन चिली और दस बारह करी पत्ता। आप चाहते जैसे नॉर्मली हम लोग ढोकला बनाने के लिए चीनी डालते हैं, उसके शुगर सिरप बनाते हैं, उसी हिसाब से भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिंपल तड़का बना रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही स्पंजी बनी है। ऐसे शुगर सिरप डालने का ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो शुगर सिरप डाल के भी इसके ऊपर डाल सकते हो, वो भी बहुत ही टेस्टी बनता है। ऊपर मैंने डाल देते हुए वाला तड़का और थोड़ा सा मिला लेते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। सिंपल रेसिपी है, ढोकला इडली दोनों का टेस्ट आएगा। देखने में इडली जैसा है और खाने में ढोकला का टेस्ट है। सूजी भी है, बेसन भी है, सच मानिए बहुत ही टेस्टी बनेगा इस तरीके का रेसिपी। आप चाहे तो कोई भी चटनी के साथ या फिर सांभर के साथ भी खा सकते हैं। अगर ढोकला जैसा खाना चाहते हैं तो ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं और इडली जैसा खाना चाहते हैं तो सांभर के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेगा। ये वाला ब्रेकफास्ट बनाने के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि साइज छोटा-छोटा है, तो इसीलिए पाँच से सात मिनट में बढ़िया सा एक बैच पक जाएगा। बहुत ही स्पंजी भी है, सॉफ्ट भी है। मैंने उठा के दिखाते तो देखिए कितना बढ़िया सा देखने में लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। कोई भी सॉस के साथ भी खा सकते हैं। मैंने तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना बढ़िया सा परफेक्ट, ये देखिए अच्छी तरह से पक गया और कितना सॉफ्ट है। बच्चे के टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं, ऐसा ही नॉर्मली घर में कोई भी दिन बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे।